हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ गाजर की एक ऐसी मिठाई जो आपको ज़रूर पसंद आएगी। तो ये खाने में थोड़ी रसमलाई जैसी भी लगती है और थोड़ी सी गाजर का हलवा का भी टेस्ट आएगा आपको। तो चलिए फिर आपको बताते हैं कि ये मैंने कैसे बनाया है। तो सबसे पहले हम मिक्सर के जार में कुछ गाजर के टुकड़े डाल देंगे। ये मैंने दो गाजर ली थी, इसे बड़े बड़े टुकड़ों में काट दिया है मैंने और उसमें थोड़ा सा दूध डाल के इसे इस तरह का पेस्ट बना लेंगे। फिर हम एक पैन में एक बड़ी चम्मच घी डालेंगे और जैसे ही घी मेल्ट हो जाए, फिर हम इसमें ये जो गाजर का पेस्ट है इसमें डाल देंगे और इसे तब तक चलाएँगे जब तक कि इसका थोड़ा सा पानी सूख ना जाए। और जब ये थोड़ा सा ड्राई होने लगेगा तब हम इसमें दो चम्मच के करीब चीनी डाल देंगे और चीनी के मेल्ट होने तक इसे थोड़ी देर के लिए चला लेते हैं। और जब चीनी मेल्ट हो जाएगा तब हम इसमें दो कप के करीब दूध डाल देंगे और फिर इसमें हम उबाल आने देंगे। तो ये देखिए अभी इसमें उबाल आने लगी है। तो अब हम इसमें आधा कप सूजी डाल देंगे। ये मैंने पहले से ही रोस्ट करके रखा हुआ था, तो इसे सारे डाल देंगे और इसे तब तक चलाएंगे जब तक ये थोड़ा सा ड्राई ना हो जाए। तो अब ये थोड़ा ड्राई होने लगा है, तो अब हम गैस को ऑफ कर देंगे और इसे ठंडा कर लेंगे और एक बॉल में ट्रांसफ़र कर देंगे। अब हम हाथों में थोड़ा सा ऑयल ग्रीस कर लेंगे और इसमें इस तरह का शेप बना लेंगे। तो ये देखिए, तेल लगाने से हाथों में चिपकते नहीं हैं। तो इस तरह से हम सारे तैयार कर लेंगे। तो ये मैंने सारे तैयार कर लिए हैं। अब हम इसे स्टीम करेंगे। तो स्टीम करने के लिए जालीदार बर्तन लेंगे और उसमें हम अच्छे से ऑयल ग्रीस कर लेंगे और फिर इस सबको स्टीम कर लेंगे। इसे छः से सात मिनट के लिए ही स्टीम करना है। तो तब तक के लिए हम एक पैन में चार कप दूध डालेंगे और इसे तब तक बॉईल करेंगे जब तक कि ये आधा ना हो जाए। तो इधर छः मिनट हो गए हैं और ये अच्छे से स्टीम हो चुका है। अब हम इसे ठंडा कर लेंगे और इधर दूध भी हमारा आधा हो चुका है। तो अब हम इसमें चीनी डालेंगे। तो मैंने आधा कप चीनी डाला है और कुछ ड्राई फ्रूट्स क्रश करके डाल दिए हैं। और फिर आधा चम्मच हम इसमें इलायची का पाउडर डालेंगे और इन सबको बॉईल कर लेंगे अच्छे से।
तो अच्छे से बॉईल हो गई है। तो अब हम इसमें एक एक करके ये जो गाजर है जो हमने स्टीम करके रखा हुआ था वो हम सारे इसमें डाल देंगे और इसे पाँच मिनट के लिए ढककर पका लेंगे। तो पाँच मिनट हो गए हैं और ये हमारी gajar ki meethai बनकर तैयार है। आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही आसान है इसे बनाना। ये खाने में बिल्कुल रसमलाई जैसी ही लगती है, तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरी ये recipe पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.